दोस्तों पटाके जलाना किसे पसंद नहीं है दिवाली का नाम सुनते ही जो सबसे पहली चीज हमारे दिमाग में आती है सायद वो पटाके ही हैं सायद आपको भी पटाके जलाना काफी पसंद होगा और आप मेंसे कई लोग दिवाली में पटाके तो जरूर जलाते होंगे पर क्या आपको पता है कि आखिर उन्हें कैसे बनाये जाता है यदी नहीं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि आज हम आपको दिखाएंगे कि इन पटाकों को बड़े पैमाने पर फैक्टरियों में कैसे तयार किया जाता है तो अभी शुरू करते हैं अपना ये दमाकेदार वीडियो तो सबसे पहले नमबर पर आती है फुलजडी जिससे हम पटाके जलाना की सुरूआत करते हैं दोस्तों फुलजडी सबसे आम पटाओं में से एक है जिसे बच्चों से लेकर बुड़ों तक हर कोई इससे खेलता है तो आईए जानते हैं कि भुलजडी कैसे बनाई जाती है तो सबसे पहले एक बड़ी लखडी के खांचे में मेटैलिक तारों को डाला जाता है इसके लिए वो तारों को लखडी से बने सांचे में डाल देते हैं और फिर दूसरी लखडी से उसे पैक कर देते हैं बाद में इन सभी को एक लॉक के जरीए पैक किया जाता है जो कुछ इस तरह दिखता है अब इन तारों को बारू से बने एक पेश्ट में डुबाया जाता है और पेश्ट सूख जाने के बाद फिर से उसे इसी पेश्ट में डुबाया जाता है ताके फुलड़ी मोटी हो सके अब अच्छे से मोटा हो जाने के बाद इसके उपर मैगनीसियम पौडर का छिड़काओ किया जाता है ये वही पौडर है जो जलते हुए इतनी चमक पैदा करती है और कुछ इस प्रिकार दिखाई देती है और अलग-अलग रंगों के चमक के लिए इस पेश्ट के उपर अलग-अलग तत्वं का पौडर डाला जाता है ये पौडर पेश्ट पर चिपक कर सूख जाती है इसे सूखने में कम से कम तीन से चार दिन का समय लगता है अब अच्छी तरह से सूख जाने के बाद इने एक जगा एकठा किया जाता है इन फुलड़ियों की साइच कुछ सेंटिमेटर से लेकर एक फूट तक बड़ी हो सकती है बाद में इने गिनकर कार्ट बोर्ड के बॉक्सेस में पैक कर दिया जाता है और अब ये बाजार में बिकरी के लिए पूरी तरह के से तयार है तो कुछ इस तरह से बनाई जाती है आपके फुलड़िया दोस्तों अब नमबर दो पर आती है सुतली बम लेकिन सुतली बम के बारे में बताने से पहले अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो के नीचे लाल बेटन को दवा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बैल आइकन को भी आउन कर ले दोस्तों अब आते हैं सुतली बम पर ये बम उन पटाकों में से एक है जो फूटने के बाद सबसे जूर की आवाज करता है पर लगबग आप में से कई लोगों ने इसे फोड़ा भी होगा तो चलिए जानते हैं कि आगर इने कैसे बनाया जाता है सबसे पहले इन काड़बोर्ड के बॉक्सेस में बारूत को भर दिया जाता है और इन बॉक्सेस के ऊपर हाथों से धागा जिसे हम सुतली भी कहते हैं उसे अच्छी तरह से लेपेट कर बॉन दिया जाता है और सायद इसी सुतली के कारण इस बम का नाम सुतली बम पढ़ाओगा जब अंदर के बारुद में आग लगती है तब अंदर काफी प्रेशर किरियोट होता है और उपर से सुतली भी प्रेशर बना के रखती है इसलिए ये बम फटने के बाद काफी जूर का दमाका करती है सुतली को लपेट लेने के बाद इन्हें कुछ समय के लिए सुखने के लिए दूप में रख दिया जाता है और फिर इन पर कलर कर दिया जाता है और इन्हें अच्छे से मिक्स किया जाता है ये कलर कूर्शी गंटों में सूख जाते हैं और इस बम को एकठा कर लिया जाता है और फिर सुई की मदद से इन में होल किया जाता है और अब इस होल के अंदर वारुद वाले धागे या फ्यूज को डाल दिया जाता है जो की आग को अंदर वारों तक पहुँचने और बम को फूटने में मदद करता है और अब इन पर लेबल लगाय जाता है जो इन फ्यूज को पकड़ कर रखता है और इसे बक्सों में पैक कर दिया जाता है और बिक्री के लिए मार्केट में भेज दिया जाता है दोस्तों नमबर तीन पर है लाल पटाके इसे साथ आप लोग अलग अलग नाम से भी जाते होगे दोस्तों ये लाल पटाके काफी आम होते हैं ये कम पावर से ज़्यादा पावर तक हर रेंज में मिलते हैं और ये पटाके काफी सस्ते होते हैं इसलिए इसकी बिक्री सभी पताकों के मुकाबले ज़ाद होती हैं तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये कैसे बनाया जाती है सबसे पहले लाल कररो के पेपर को इस मसीन में डाल दिया जाता है ये मशीन इस papers को gold rolls में convert कर देती है ये rolls एक foot तक लंबे होते हैं अब इन rolls को bundle में बना के रख दिया जाता है अब इन rolls को platform पर align किया जाता है और फिर cutters के मदद से इन tube पो छोटे जोटे टुकडे कर दे जाते हैं इन चोटे हिस्सों को एक metal strips के जरिए एक sets बना लिये जाते हैं भारत में ये सारी process हातों से की जाती है इसमें cutting से लेकर paper rolling भी हातों से ही की जाती है बात में इन sets के उपर tissue paper चड़ाय जाते हैं और अब इन sets के दूसरी तरफ मिट्टी के लेप लगाय जाती है इसी मिट्टी के कारण इसके अंदर की बारत बाहर नहीं निकलती है और अब इन sets के tissue paper की तरफ हातों से holes बनाय जाते हैं और इन holes के जरिये इसमें बारत को भर दिया जाता है और अब बारी आती है fuse बनाने की जो पठाकों का सबसे जरूरी हिस्सा है सबसे पहले धाकों को बारत की paste में डूबा कर सुखाया जाता है अब इन fuse को छोटे size में काट दिया जाता है अब इन fuse को paste की तौपर बनाय हुए बारत में डूबा कर इन पठाकों के उपर लगाया जाता है अब पटाकों के सिट सूख जाने के बाद इन सभी पटाकों को मेटल स्ट्रीप से बाहर निकाल लिया जाता है अब एक एकर करके हाथों से इन पटाकों की लड़े बना लिये जाते हैं और सबसे आखिर में इन परताखों को छोटे छोटे पैकट्स में पैक किया जाता है या इनके बड़े वाले रोल्स भी बनाये जाते हैं और अब ये बिकरी के लिए तैयार है दोस्तों अब नमबर चार पढ़ाती है हम सब की फेबरेट चकरी इसे जलाने में जितनों मज़ा आता है उतना ही मज़ा इसे देखने में भी आता है तो चलिए अब देखते हैं चकरी कैसे बनती है दोस्तों चकरी को बनाने के लिए पेपर ट्यूब का यूस किया जाता है फिर उस पेपर ट्यूब में बारूद भर दी जाती है फिर इन सभी ट्यूब को एक फ्लेट फॉर्म पर रखा जाता है और एक बेलन की साहता से इसको चकरी का सेप दे दिया जाता है फिर उसमें गोंद लागा कर एक सांचे में सेट होने के लिए रख दिया जाता है कुछ दिरबान गोंद सूपकर उसे चकरी का रूप दे देती है उसके बाद चकरी के एक तरफ लट्टू जैसी कार्डबोर्ड को चिपका जाता है जिससे चकरी को घूमने में आसानी होती है और चकरी के दूसरी ओर कमपनी अपना इस्टी का चिपका देती है और अब इन चकरी को बॉक्से में पैकर मार्केट में भेज दिया जाता है दोस्तों अब सबसे आखिर में आती है अनार जो जलने पर सबको अपनी और आकरसित कर लेती है दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले कार्टबोर्ड को एक खास सेप में काट लिया जाता है फिर इसके उपर गोन लाकर इसको कोन का सेप दे दिया जाता है और इसके नुकिले वाले साइड में टीसू पेपर को लगाय जाता है उसके बाद इसमें दूसरी तरफ से बारूत को भर दिया जाता है और एक कार्डबोर्ड की साहता से उसे ढख दिया जाता है फिर इसको सील करने के लिए इसके पीछे मट्टी का लेप चड़ाये जाता है और अब बारी आती है फ्यूज लगाने की फ्यूज लगाने के लिए सबसे पहले टीसू पेबर में छेत कर दिया जाता है उसके बाद फ्यूज को बारूत के पेश्ट में डूओ कर अनार के होल्स में डाल दिया जाता है फिर इसको सूखने के लिए धूप में रख दिया जाता है फिर सूख जाने के बाद आखिर में अनार के उपर कमपनी अपना इस्टिकर चिपका देती है फिर इन्हें बॉक्सेस में पैकर बाजार में बिखरी के लिए भेज दिया जाता है दोस्तों अब दिवाली काफी नज़दी का रही है तो जाहिर सी बात है कि आप भी पता के जरूर करेंगे इसलिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका फेबरेट पता का कौन कौन सा है दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक जरूर कर दें मुझे इस वीडियो के जानकारी को इकठा करने में काफी समय लगा है दोस्तों और आपको लाइक करने में एक सेकेंट भी नहीं लेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और आगे आप अगर ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखना चाते हैं तो अभी इस वीडियो के नीचे दियेगे लाल बटन को दबा कर हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और बाद में आने वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें तो दोस्तों अब मिलते हैं ऐसे ही किसी मरिदार वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और पढ़ाके जलाते वक्त अपने बढ़ों को साथ में जरूर रखिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद